एक आकरी सवाल से बोट पूरी इंडेस्ट्री से आप काफी ताइम से जोड़े हुए हैं और पवन सिंग जो अक्षर सिंग का जो बिवाद चल रहा है उन्होंने अक्षर में आरोप लगा हैं पवन जी पर इस पराखी क्या पतित लिया है कि देखिए पवन जी हमारे वशपन के मीत्रं झाये हैं और रुट हमों चीन चीपनी देना नहीं चाहिए कारण कि जब वहाद दोनों ने आपस में उन्हों का πεट्टिकत मैटर है उन्हों का प्रशनल मैंटर है जब उन दोनों ऋने अपस में जब स함 मति से सब कुछ किया हो agree क्या हिनों पूछा है और जिस तरह सेErब ओ सारी बाते मेडिया के सामने बताई इसे चाहिए और जी को भी आड़ मेदि देना चाहिए और अक्षरा जी ने अगर इस तरह की बाते अगर कहा है और उन्होंने अरूप लगा है तो कोई न कहा है अक्षरा जी में सत्यता होगा अक्षरा जी के पास पूरूफ होगा यह चीज में डिपली हम क्या बोलें यह तो उन दोनों को ही पता होगा लेकिन पॉन भाई को भी एक बार मीडियम आना चीए सब्सक्राइब मुझे सा लगता है आप क्या करना चाहिए आपकी पोश्टर दीख दीख दीए अक्षरा जी के साथ आपने सेल्पी लिया हुआ है पिछे आपने सूट किया है उनके साथ किस तरह का ब्यवार रहा है सेट पे हाँ अचली हमने विश्यू करा था दोह अपना यहां आसाम में पिछले साल अक्षरा जी और पवन जी को लेकर के तो बड़ा अच्छा ब्यवार रहा है हमारे साथ और बहुत अच्छे इंसान है और पवन जी के अंदर एक चीज है कि यस तो यस नो तो नो ऐसे इंसान है ही मैन माने जाते है और जितनी भोश्पूरी में अच्छा जी नहीं बनाई है और जहां तक रहा सवाल अक्षरा जी का तो हमारा भीवन से यह है दोस्ती है अच्छा ब्यवार है और सबसे बड़ी बात यह है कि पवन जी और अक्षरा जी का जो परसाल मेटर है उसमें तो हमें नहीं बोलना चीए ना बोलूँगा सब लोग है तो आज साथ में रहती है तो अच्छी फिल्में करके बड़े अक्टरों के साथ में अपना केरियर बनाती है तो अगर कहीं ने कहीं प्लस माइनस होता है तो उसमें लड़कियों को यह ध्यान रखना चाहिए कि हमारा सामने वाले की इज़त लेने से पहले अप अब कारा आपका बनता है हों हाम काम करते हैं हरा जैकर तो टीम मौरक गाल तो कहीं अनुएं था कुछ भी प्लस माईस होता है तो उसको मैनेस करना ची है ना कि मीडिया में जा करके ना पुलिस करके यह सब करके क्या होता है खुदका करे बाट लगती है प्लस और हमारी और पावन बया को जो बदनाम करने उसको नहीं करना चाहिए इस तरीके से जो तरीका है वो गलत है क्योंकि आज जिदनी फिल्में हिट दी है तो अच्छे लेवल पर उन्हों एक बड़ा नाम तक्षरा जी का है तो कहीं न कहीं उनको सोचना चीह था इस सब कदम उठाने सब्सक्राइब आरही है आपने कापी काम किये उनके साथ कापी सो किये है कि से दौरन वो दारू पीकर सब्सक्राइब करते थे इस तरह से आपको अपने पर उसका है तो तो अगर पर नाम प्रक्राइब करते हैं तो अगर कुछ दौरा सबके साथ होता है अपने बड़ा ने इस इंदर इस बात नहीं है और खाना पिना जुए करना सब करते हैं लोग उच्छते हैं गले बात है काकेजर आपसेक सवाल है आपने उड़्ाज भजपन के दोष्ट है तो क्या पावन ने आपको फोन किया कि अक्सा सीग काम मत करना खांग हो गाए ? नहें मैं इस तरह का बात मुझे पाउन सिंह का अभी हिपन ही और मुझे कभी अऄसा नहीं गोले कि उनको आप सो मत दो इस फिल्म कीया था. मैं ने कीया था तो छोहारी के साथ में मैंने काम किया था. तो पावन भाई का कभी ऐसा मेरे पास फोन नहीं है और मेरा बेक्तिगत अक्षराजी से भी मेरा रहा है बट एक चीज जरूर है कि सच प्रास्थ होता है प्राजित नहीं होता है अगर मैं गलत हूँ तो मुझे भी सजा मिलेगा अक्षराजी गलत होँगी तो उनको भी मिलेगा पौर नहीं गलत होँगे तो उनको भी मिलेगा इससे जादा और हम क्या पूर सकते हैं क्योंकि उन दोनों का बेक्तिगत मामला है और बेक्तिगत मामला में साहित किसी को नहीं बोलना चाहिए वो दोनों आपस के वो लोग दोनों समझदार हैं और दोनों अपने गड़ित हैं अपने जगा पर गण मान भी है तो लोग खुद समझ कर अपना रास्ता निकाल लेंगे सवाल सचिन जी का बटे किस तरह का शुपकामना आई देना चाहिंगे सचीन भाई के लिए बस मैं दो सब्द बोलना चाहूंगा कि आदमी के अभीमानी ना स्वाभीमानी होके के चाहिए हित हित होला दुस्मन के भी ग्यानी होके के चाहिए मुगोर होके चाहिए करिया मुपापानी होके के चाहिए सब्सक्राइब कीजिए सचनल को और हमारी वीडियोस मिसना करने के लिए दबाएए सब्सक्राइब को